हाँ, आज अपन एक वो इम्पोर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जो सिविल सर्विसेज हो, चाहे चाहे आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के रिटन एग्ज़ाम हो, चाहे टेंथ ट्वेल्थ कोई से भी क्लास के कोई भी सिविल सर्विस तक के एग्ज़ाम के अंदर ये टॉपिक जो है सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। ठीक है, और ये बहुत बड़ा वेटेज है इसका मार्किंग के हिसाब से, नंबरों के हिसाब से निबंध। ठीक है, मेन चीज़ ये है कि मैंने आज की जो क्लास रखी है, सेशन रखा है, उसमें क्या क्या बातें शामिल की है। निबंध लिखने के वो सारे तरीके, क्योंकि किसी निबंध का ऐसा तो कुछ है नहीं, कोई सा भी टॉपिक आपको मिल सकता है, बस उस टॉपिक के ऊपर आपको निबंध लिखना आना चाहिए। ऐसे मतलब निबंध का मतलब ऐसे हो गया, बड़े शानदार ढंग से जो जितना अच्छा लिखेगा, जिसकी लैंग्वेज ईजी होगी, टीचर को समझने में समझने में ईजी पड़ेगी, या फिर जो पढ़ेगा चेक करेगा उसको अंत तक, स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक उसको मज़ा आए मतलब पढ़ते हुए, वो चीज़ होनी चाहिए। उनमें क्या क्या यूज़ करना चाहिए, स्टार्टिंग में अपन को क्या रखना चाहिए, क्या क्या सब सिस्टम है, हमें सबसे पहले एक रूपरेखा तैयार करनी चाहिए, वो सारी बातें बताने वाला हूँ। इसके बाद मैं फिर एक एग्जाम्पल भी लूँगा, मतलब एक निबंध लिखवाऊंगा अभी मैं आपको, पूरा का पूरा निबंध कम से कम पाँच छः सौ शब्दों में। तो बड़े ध्यान से समझना, एक एक सेकंड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और पूरी की पूरी क्लास को आज की आज आपको नोट करनी मेरे साथ ही। बहुत बड़ा टॉपिक अपन आज कंप्लीट करने जा रहे हैं। ठीक है, निबंध के पहली बात तो है कि निबंध की पहचान क्या होती है, निबंध के लक्षण, निबंध के निबंध के कर लेना, निबंध के लक्षण क्या होते हैं वो अपन देखेंगे। तो निबंध के बेसिकली क्या लक्षण है, तो पहले बड़े ध्यान से समझो कि निबंध ये गद्य रचना है जिसमें किसी विषय पर रोचक ढंग से विचार प्रकट किए जाते हैं। भाई निबंध क्या होता है, कोई एक टॉपिक आपको मिल जाता है, जो जितना अच्छा रोचक तरीके से लिखेगा बस वो उसका ऑथेंटिक या प्रॉपर उसको उतने ज़्यादा मार्क्स मिलते चले जाएंगे। वास्तव में निबंध जो होता है ना, वो गागर में सागर कहावत को चरितार्थ करता है, मतलब इस सागर को, गागर में सागर जो कहावत है इसको सही ठहराता है। चरितार्थ का मतलब सही ठहराता है। संक्षिप्तता में ही इसकी विशेषता, संक्षिप्त का मतलब छोटा, शॉर्ट निबंध, मतलब गागर में सागर का मतलब है कम शब्दों में ऐसी बात बोलो कि उसका अर्थ बहुत बड़ा हो। बस ये तो ऐसा नहीं कि बस एक लाइन जहां पर जिसको अपन दस शब्दों में लिख सकते थे आप उसको पचास शब्दों में लिख रहे हो, जबकि वही बात दस शब्दों में लिख दिया, कोई दूसरा दस शब्दों में लिख के चला गया, तो फिर आपके मार्क्स कट जाएंगे। तो गागर में सागर का मतलब है कम शब्दों में बड़ी बात, इसका जरूर ध्यान रखना। मतलब संक्षिप्तता बहुत जरूरी है, निबंध को बेहुदा अनावश्यक बातें नहीं लिखी जाती है, जो खास खास चीजें गागर में सागर। फिर निबंध जो है, निबंध में पहली बात तो ये विचार समूह जिसको हम सामग्री बोल सकते हैं, मतलब सबसे पहले आपके आइडियाज, सेकंड उसकी शैली, इन दो का समावेश होता है। दोनों बाकायदा सब बताइए, बहुत कुछ नॉलेजेबल क्लास है आज की। विचार समूह है यानी सामग्री, किसका आप यूज करने जा रहे हो, कैसे कि किसी भी विषय पर लेखनी चलाने का मतलब है कलम चलाने से पहले पहले सामग्री जुटाने के लिए उस पर मनन करना चाहिए। कोई भी आपको टॉपिक दिया गया, सपोज महात्मा गांधी का टॉपिक दे दिया कि महात्मा गांधी पे लिखिए, तो सबसे पहले आपको महात्मा गांधी के आइडियाज आ जाने चाहिए। महात्मा गांधी का कहाँ से रिलेशन है, मतलब आविर्भाव कहाँ से हुआ उनका, फिर उन्हें स्टडी की या फिर कौन कौन से सामाजिक सुधार किए, कौन कौन से सोशल वेलफेयर के लिए काम किए, फिर कौन कौन सी भारत के लिए काम किए। बस एक लाइन वाइज चलो, सिस्टमेटिक ढंग से चलो, पूरे विचार समय आपके आइडियाज आपके माइंड में सामग्री आ जानी चाहिए, ठीक है। तब पेन चलाना शुरू करना है। जब मनन कर लिया आपने, मन में सोच लिया, तो मनन करने से जो विचार आपके माइंड में आए उन्हें लिख लिया जाए, बस उसको फिर लिख देना है। सबसे पहले सोचना ऐसा नहीं कि जो टॉपिक मिला लिखना शुरू, पता ही नहीं है क्या लिख रहे हैं, पहले सोचो उसके बारे में। वास्तव में रियलिटी में निबंध लेखन हेतु विस्तृत अध्ययन और निरीक्षण की नितांत यानी हमेशा आवश्यकता है। मतलब ये जो आप निबंध कब लिख पाओगे, जब ऐसे टॉपिक से कहीं ना कहीं रूबरू होते रहोगे। जैसे कि आपको पता है कि निबंध किस पे आ सकता है, कि किसी पर्सनैलिटी के ऊपर आ सकता है, किसी कोई जो अपना इशू चल रहा है कोई इशू पे आ सकता है, कोई बीमारी पे आ सकता है, कोई स्पोर्ट्स पे आ सकता है, किसी पर भी आ सकता है। तो उनसे आपको थोड़ा लिंक रहना है। यहाँ का मतलब उसका विस्तृत अध्ययन करते रहना है, उनके बारे में स्टडी करती रहनी है, तब मजबूत होगा। दूसरा, ये जो एक बात और लिखी है मैंने, ये सब पॉइंट है, ये बहुत ही शानदार ऐसे कैसे पॉइंट बनाना है आपको, क्या, क्यों और कैसे आदि प्रश्न ही उसके ज्ञान भंडार को खोलने की कुंजियां होते हैं। कुंजी मतलब चाबियां हैं। क्या कि कोई भी कोई भी टॉपिक आ गया, सबसे पहले माइंड में आना चाहिए ये क्या है, है तो क्यों है, और ऐसा है तो फिर कैसे हुआ। अगर ये बातें आपको उस टॉपिक के बारे में पता चल गई ना, तो आप 500 के हज़ार शब्दों में लिख दोगे उसके बारे में, ये पता चल गया। फिर देखो, सबसे पहले आपको करना क्या है, एक रूपरेखा तैयार करनी है। रूपरेखा, मेरी बात बड़े ध्यान से समझना, अभी तक अपने इसकी बात की है, विचार समूह की बात, शैली की भी करेंगे, आगे पढ़ाऊंगा शैली क्या है, लेकिन उससे पहले मैंने छोटा सा टॉपिक लिया रूपरेखा। रूपरेखा हमेशा निबंध में कैसे लिखी जाती है अभी बताऊंगा आगे, पूरे सेशन बने रहना वरना समझ में नहीं आएगा। रूपरेखा चीज क्या होती है, हालांकि रूपरेखा को निबंध के अंदर शामिल नहीं किया जाता, लेकिन निबंध लिखने से पहले रूपरेखा वाले पॉइंट लिखे जाते हैं साइड में, ठीक है, ये ध्यान रखना। बताऊं पहले पूरी सुन, सुनो मेरी, मेरे सुनो। अनावश्यक बातों को स्थान नहीं दिया जाए, ये पहले माइंड में रूपरेखा तैयार करनी है। अनावश्यक शब्द नहीं यूज करेंगे, कोई बात फालतू की नहीं जोड़ेंगे, और विचारों को रखेंगे क्रमबद्ध, बिल्कुल लाइन वाइज रखना है, ठीक है। यानी कि पहले गांधी जी से एग्जाम्पल लेता हूँ, एक बच्चे का लेता हूँ, एक बच्चे का जन्म हुआ, उसके बाद में वो बड़ा हुआ, उसके बाद में स्कूल गया, स्कूल जाने के बाद में फिर वो फिफ्थ पास की, उसने फिर एट्थ पास की, मतलब एक क्रमबद्ध क्रमबद्धता रखनी है। ऐसा नहीं कि पहले आठवीं पास कर दी फिर जन्म करवा रहे हो और फिर कुछ कर रहे हो, ऐसा नहीं। मतलब क्रमबद्धता का मतलब है बिल्कुल सीक्वेंस वाइज चलना है। फिर आदि की बात, आदि का मतलब है प्रस्तावना, शुरुआत।
शुरुआत की बात को प्रस्तावना और अंत की बात को उपसंहार में स्थान, प्रस्तावना नहीं है, प्रस्तावना है। आदि के बाद मतलब सबसे पहले जो इसको बारे में लिखना है वो तो प्रस्तावना में आएगा। ये सब बातें बताने वाला हूँ क्या प्रस्तावना होती है, बस आपको सुनना है। आदि की बात को प्रस्तावना और जो लास्ट की बात है, अंतिम बात, उसको उपसंहार में स्थान देना है। इसका मतलब यह है कि सबसे पहले किसी भी टॉपिक की प्रस्तावना लिखनी है, उसके बाद में लास्ट लास्ट में एंड जब करोगे उस टॉपिक का, तब उपसंहार, लास्ट टॉपिक उपसंहार होगा। अभी कैसे होगा लिखाऊंगा आगे, अभी बने रहो आप। जैसे मैंने एक टॉपिक ले लिया महात्मा गांधी, ये एग्जाम्पल भी लिया मैंने महात्मा गांधी। इस विषय पर आपको निबंध की अगर रूपरेखा तैयार करनी है, मेरी बात फिर सुन लो, रूपरेखा आपको हमेशा तैयार करनी है, ठीक है, अगर आपको शानदार नंबर चाहिए तो। अगर इसकी रूपरेखा तैयार करनी है तो जैसे गांधी जी रूपरेखा कैसे तैयार करेंगे, सबसे पहले प्रस्तावना, ठीक है, कि गांधी जी के आविर्भाव के समय भारत की दशा, जब गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया में आए थे तो भारत की क्या कंडीशन थी। आविर्भाव का मतलब है आए थे, आना। सेकंड, उनका प्रारंभिक जीवन कैसा रहा, ठीक है, यहाँ आने के बाद में, या फिर उन्होंने अफ्रीका में सत्याग्रह कौन कौन से को सत्याग्रह किए, भारत में स्वतंत्रता आंदोलन फिर उन्होंने यहाँ पर चलाए, क्योंकि ये इससे लिंक थे इसलिए अपन को इन दोनों को साथ में लिखना है। वहां जो चलाए उसी से रिलेटेड यहाँ चलाए। सांप्रदायिक एकता के लिए प्रयास किए। अछूतो द्वार का मतलब है भेदभाव मिटाइए, अनटचेबिलिटी वाला। और लास्ट में उपसंहार यानी गांधी जी की महत्वपूर्ण महत्ता, महत्ता का मतलब है गांधी जी का क्या क्या योगदान था। सात पॉइंट आपको किसी भी निबंध में ही रूपरेखा के रूप में लिखना है एज it is, और फिर एक एक टॉपिक उठाना है, प्रस्तावना, उनका प्रारंभिक जीवन। हालांकि इनको निबंध में शामिल नहीं किया जाता। इसका मतलब क्या है, नीचे तो क्या लिखा हुआ है, याद रहें, स्मरण रहें कि रूपरेखा निबंध का अंग नहीं है, मतलब इसको, इनके शब्दों को जोड़ा नहीं जाएगा। ऐसा मान लो कि ये शब्द काउंट नहीं होंगे, लेकिन ये इसको सजाने क्या कहते हैं ना कि ये श्रृंगार करने के वो हैं, ऑर्नामेंट्स हैं ये, ठीक है ना, क्योंकि ये इनके शब्दों को जोड़ा नहीं जाएगा, क्योंकि आप बारी बारी वापस ले रहे हो इनको। सबसे पहले आप क्या लिखोगे, ये तो ऐसे लिख के छोड़ दोगे शुरुआत में, फिर एक एक टॉपिक लोगे, प्रस्तावना फिर लिखोगे, फिर ये लोगे, फिर ये लोगे, इसलिए इनको जोड़ा नहीं जाता। इनके अलावा पाँच सौ शब्द होने चाहिए, चार शब्द होने चाहिए, समझ गए। इसलिए बात क्या लिखी हुई है कि स्मरण है कि रूपरेखा निबंध का अंग नहीं है, इसको निबंध में स्थान न दिया जाए। परीक्षा में उत्तर पुस्तिका के बाएं यानी लेफ्ट पृष्ठ पर लिखा जाता है इसको। ये कोई लेफ्ट का तो आपके उस हिसाब से पेज जो होता है ना अपना, जैसे ये पेज है तो यहाँ पर साइड के अंदर इस जगह, इस जगह अपन रूपरेखा तैयार कर देते हैं, इस जगह, ठीक है। और फिर एक एक टॉपिक, जैसे पहले प्रस्थान उठा ली और फिर लिखना शुरू कर देते हैं। समझ में आ गई? तो बहुत शानदार। हालांकि लिख के बताऊंगा, अभी निबंध लिख के लिख के बताऊंगा, अभी आपको सिर्फ समझते रहना है। रूपरेखा होने के बाद मैंने आपको एक बात बताई थी इसकी शैली की, ये शैली, ये है वापस शैली।
क्या शैली मतलब है लिखने की भाषा। तो निबंध की भाषा सरल व सुबोध होनी चाहिए, बहुत इजी। वहां पर आपको ये ऐसी कोई वो शब्द मतलब कहते हैं ना मुश्किल शब्दों का प्रयोग नहीं करना है कि अगला समझ नहीं पाए, समझने में जोर आए, नहीं, इजीली समझे और बस इंटरेस्ट बना रहे, शब्दों में दम होना चाहिए। निबंध की भाषा सरल और सुबोध होनी चाहिए। उदाहरण के लिए एग्जाम्पल लिया जैसे अपन ने, आप ये कह रहे हो गगनचर अपना नीड़ स्वयं निर्माण करता है। क्या लाइन लिखी है आपने? गगनचर अपना नीड़, गगनचर, नीड़, घोंसले, इन शब्दों का इतना मुश्किल प्रयोग करने की क्या जरूरत थी, जबकि इसके स्थान पर आपको यह कहना चाहिए था कि पक्षी अपना घोंसला स्वयं बनाता है। पढ़ने में मजा आ रहा है, समझ में भी इजीली आ रहा है। इसलिए ऐसे बहुत ज़्यादा क्लिष्ट या मुश्किल शब्दों का प्रयोग नहीं करना है कि गगनचर अपना नीड़ स्वयं निर्माण करता है, इतनी मुश्किल भाषा नहीं प्रयोग करनी है। एग्जाम्पल दिया है मैंने, आपको लिखना है कि पक्षी अपना घोंसला स्वयं बनाता है। ये अब समझ में आ गई, मतलब वर्डिंग भी अच्छी होनी चाहिए और इजीली समझ में भी आ जाए। फिर भाषा सशक्त हो जिससे पाठक पर सम्यक प्रभाव पड़ सके, उसको इफेक्ट लगे कि वाह क्या लिखा है। मतलब जो पाठक का मतलब है जो आपकी कॉपी चेक करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, उनको लगे कि हाँ बहुत शानदार। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु ये आवश्यक है कि वाक्य जिस अंश पर जोर देना हो उसे वाक्य के अंत में रखा जाए। अब यहां से मैंने कुछ बातें लिखी है, बड़ी ध्यान से समझोगे तो मजा आ जाएगा आपको, ऐसी नॉलेज आपको कहीं नहीं मिलनी। इन बातों का ध्यान रखना है यहाँ पर। ये जो जितने मैंने बॉक्स बंद कर रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट बातें। पहली बात ये कि भाषा सशक्त हो जिससे पाठक को सम्यक प्रभाव पड़े, मतलब उसे इफेक्ट लगे कि हाँ क्या क्या बात लिखी है। उसके लिए आवश्यक क्या है? पहली बात, पहली बात ये, वाक्य के जिस अंश पर जोर देना हो उसे वाक्य के अंत में रखें, लास्ट में रखना। एग्जाम्पल लूंगा जैसे कि ये देखो, चलो एक एक एग्जाम्पल साथ में लेता जाता हूँ, पढ़ा पढ़ाता जाता हूँ। पहला इस, इस वाली बात को साबित कर रहा है ये एग्जाम्पल, भारत की वर्तमान समस्याओं का एकमात्र समाधान नैतिक उत्थान में है। आपने इस नैतिक उत्थान को आप चाहते तो शुरू में लिख सकते थे कि क्या, कि भारत की वर्तमान समस्या नैतिक उत्थान से सुलझ सकती है, लेकिन उसमें मजा नहीं आता। लास्ट में रखो कि भारत की वर्तमान समस्याओं का एकमात्र समाधान नैतिक उत्थान से है, मतलब आपने उसको जोर दे के बोला और अंत में लिखा, क्योंकि आपका फोकस किस पर है, उस शब्द पे। जोर दिया हुआ अंश नैतिक उत्थान अंत में, ब्रैकेट लिख दिया मैंने, ताकि आपको जब नोट्स बनाओ आगे कभी रिवीजन करो तो समझ में आ जाए इजीली। नैतिक उत्थान को अपने लास्ट में रख दिया। यह है तरीका। कोई भी बात कहनी हो जिसमें जोर दिलाना हो टीचर को कि यस मैंने ये कहना चाह रहा हूं, उसको लास्ट में रखो, ऐसे कुछ शब्द, खास शब्दों को। दूसरी बात, ये दूसरी बात यहां से शुरू हो रही है, ये दूसरी बात, प्रश्नवाचक अथवा भावादि बोधक वाक्य से भी भाषा अच्छी शक्ति आ जाती है भाषा में। एग्जाम्पल समझो, ये इसका एग्जाम्पल है दूसरे का। कैसे एक, एक एग्जाम्पल लिया मैंने कि ज्ञान प्रसार में, ज्ञान प्रसार का प्रसार का मतलब नॉलेज देने में, बढ़ाने में, ज्ञान प्रसार में किस प्रकार विदेशी भाषा मातृभाषा की अपेक्षा सफल हो सकती है, प्रश्नवाचक लगा दिया। मतलब अब आपके एग्जाम में क्या होता है, एक टॉपिक आया था सपोज, वो था कि हमारी मातृभाषा और उसको कंपैरिजन करे थे अपने विदेशी भाषाओं से, जो कि आप इंडिया में देख सकते हो। हमारी भाषा हिंदी भाषा को बहुत कम लोग आजकल बोलने लगे, अपने आप को थोड़ा ऐसा महसूस करते हैं कि नहीं यार मुझे तो इंग्लिश ही नहीं आती, और विदेशी भाषाओं को अपनाने में अपने आप को कहते हैं ना कि सीना चौड़ा करके चलते हैं। तो ये सब इन बातों में कुछ नहीं है, अपनी भाषा अपनी भाषा ही है। हालांकि इंग्लिश आना कोई बुरी नहीं है, वो भी आनी चाहिए, लेकिन अपनी भाषा ना आई या फिर अपने आप को शर्मिला महसूस करो, वो चीज़ गलत है। तो ध्यान रखना कि ज्ञान प्रसार में किस प्रकार जो विदेशी भाषा है वो मातृभाषा की अपेक्षा सफल हो सकती है, किस प्रकार। तो यहाँ आपने क्वेश्चन वाचक लगा दिया, ऐसे वर्ड भी बीच में डाल सकते हो आप, कोई भाषा की बात आई तो किस प्रकार, उसके बाद बाद में फिर उसका बात लिख देंगे आगे। तो ये भी इफेक्टिवनेस डालती है निबंध के अंदर, ठीक है। फिर ऐसा ही तीसरा है, तीन नंबर ये पॉइंट, तीसरी बात ध्यान रखनी है। देखो पहली बात तो ये ध्यान रखनी थी कि जिस शब्द पर ज़्यादा जोर देना उसको लास्ट में रखो। दूसरा, कुछ ऐसे शब्द रखो जिनमें प्रश्नवाचक चिन्हों का प्रयोग करो बीच बीच में। अभी मैं कराऊंगा, अभी मैं निबंध लिखाऊंगा तो मजा आ जाएगा आपको। फिर ये भावादिबोधक वाक्य, भावादिबोधक का मतलब जिसमें भाव निकले, सेंस निकले। कैसी रमणीय, कैसे सुहावने, कैसे सुंदर दृश्य हैं, ये भावादिबोधक है, मतलब आपकी फीलिंग्स है। आप कोई नेचर को देख रहे हो, पर्यावरण को देख रहे हो और कह रहे हो वाह कैसी रमणीय है, कैसे सुहावने हैं, कैसे सुंदर दृश्य है, ये भावादिबोधक हो गया। ऐसे शब्दों का प्रयोग भी करो, सेम टू सेम कॉमा लगा लगा के, शानदार, ठीक है। जैसे आगे चिन्ह सब कुछ लगा देना है। फिर चौथी बात, ये अच्छा ये तीन नंबर नहीं है, ये तीसरी बात, इसको ले लेते हैं हम तीन और इसको लेते हैं अपन चौथी बात। कहीं कहीं उपवाक्य या वाक्य की आदि, आदि का मतलब प्रस्तावना, आदि का मतलब शुरुआती, अगर आप मेरे को एक सेकंड भी स्किप नहीं करें तो समझ में आएगा बातें। आदि और अंत, कहीं कहीं उपवाक्य या वाक्य भी जोड़ना है जिसको आदि यानी शुरुआत में और अंत में एक या फिर कई शब्दों का रिपीटेशन आवर्ती भाषा को जोरदार बना देती है। एग्जाम्पल से समझ में आएगी बात, ये रही। जैसे मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, भारतवर्ष को एक राष्ट्र बनाने वाले आप ही हैं। फिर वापस देखो, भारत की, भारत माता की सूखी नसों में रक्त यानी ब्लड, ब्लड का संचार करने वाले आप ही हैं। देश के नर नारी बाल वृद्ध सबसे हृदय सम्राट आप ही हैं। हर बार आपको एक शब्द नजर आ रहा है, आप ही हैं, आप ही हैं, आप ही, मतलब आप ही आप, इसका मतलब वाक्य के अंत में आप ही हैं की रिपीटेशन या आवर्ती हुई है, ये भी अपने आप में बहुत इफेक्ट डालता है। ये वो तरीके हैं निबंध लिखने के जो आपको बाकी भीड़ से अलग करेंगे, एक अलग मतलब कहते हैं ना full out of full marks के बिल्कुल करीब पहुंचा देंगे। तो ये ध्यान रखना, ये चौथी बात थी। ये कुछ ऐसे कि शुरुआत में, जैसे अभी अपन लास्ट में रखे, अंतिम रखे, हो सकता है कहीं के आप आदि का मतलब है शुरुआत में भी रख सकते हो, हालांकि अभी अपन ने अंत में रखे एक एक वर्ड को या फिर कई शब्दों को, और भी शब्द हो सकते हैं। अभी अपन ने जैसे दो तीन शब्द ले लेना, आप ही हैं, हो सकता है कभी कभी आप आप एक शब्द आ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये तरीके हैं, ठीक है, शानदार। फिर चलो ये चारों पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट हो गए। तो ये शैली पर मैंने आपको पूरी पीएचडी करवा दी कि शैली कैसी होनी चाहिए। फिर अगली हेडिंग लगाओ, आप कुछ निबंध के अंदर अलंकारों का प्रयोग कर सकते हो। अलंकार का प्रयोग करो, मुहावरों का प्रयोग करो, कहावतों का प्रयोग करो। जैसे कि आपको अगर कोई सूरदास जी के ऊपर कोई टॉपिक लिखना हो या फिर किसी कवि के ऊपर टॉपिक लिखना हो लिखना हो कि एक कवि, ये आचार्य कहते हैं एक कवि के ऊपर निबंध लिखो, तो आप कवि भी सूरदास जी को रख सकते हो और उसमें रख देना कि सूरदास जी के पदों का जो मतलब उनके जो जो होते हैं श्लोक या पद, उनको उनका गायन सुनकर मेरा मन मयूर, मेरा मन मयूर नृत्य करने लग गया, मेरा मन है वो मयूर नृत्य करने लग गया। मतलब जैसे मोर नाचता है ना, वैसे खुशी में मेरा मन जो है वो मयूर नृत्य करने लग गया। यहाँ पर आपने उसको रूपक अलंकार का प्रयोग कर दिया। ध्यान ये रखना, अलंकार के अंदर सिर्फ और सिर्फ उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार और रूपक अलंकार, इसके अलावा चौथा अलंकार का प्रयोग नहीं करना है। निबंध में बेसिकली ज्यादातर इंपॉर्टेंट है तीन अलंकारों का प्रयोग। तीनों मैंने एग्जाम्पल बता दी, वन टू और थ्री, तीनों अलंकार बता दिए। ये मुहावरे के एग्जाम्पल और एक कहावत का एग्जाम्पल। कितनी शानदार बातें लिखी हुई है। बहुत मेहनत से ये क्लास बनाई है, सेशन कंप्लीट किया है, बहुत फायदा आपको लेना है। और लाइफ जब तक आप सिविल सर्विसेज में लिख के आओ, जब तब तक आपके ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। फिर माता का हृदय नवनीत के समान कोमल होता है, ये अपने उपमा दी, नवनीत की उपमा दे दी अपनी माँ माँ को, अपने नवनीत बता दिया, नवनीत मतलब उसकी उपमा दी अपने उनको, यानी कि माता का जो दिल है वो नवनीत के समान कोमल है, बहुत ही सॉफ्ट है। तो यहाँ पर अपने उपमा, तो ऐसे शब्दों का प्रयोग कर सकते हो। कोई भी आपके पास टॉपिक है तो आप उनकी तुलना करा सकते हो, कंपैरिजन करा सकते हो कि ये तो बिल्कुल साधु जैसे हैं, मतलब अपने साधु से कंपैरिजन कर दिया, वो चीज़ है। फिर तीसरा उत्प्रेक्षा, हरी हरी दूब, दूब मतलब घास के ऊपर ओस की बूंदें देखी हो कि मॉर्निंग में ओस आती है, ओस की बूंदें ऐसी लग रही है मानो मोती बिखरे हो। सुबह सुबह देखना, जब अपनी जो अपना लॉन होता है घर का, उसमें अपना घास लगी होती है, तो और फिर अगर सनलाइट अगर सामने से आए तो कभी देखना कि ऐसा लगेगा जैसे मोती बिखरे हुए ऊपर, ठीक है। तो यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हो गया, जैसा कि अलंकार टॉपिक शानदार तरीके से उसमें सब कुछ बातें बता रखी है, है ना। चौथा, कहीं पर आप मुहावरे का प्रयोग कर सकते हो। विदेशी भाषा पर पूर्ण अधिकार प्राप्त करना ही टेढ़ी खीर है, टेढ़ी खीर मुहावरा हो गया यहाँ पर।
जैसे आप कोई निबंध लिख रहे थे भाषा के ऊपर, ठीक है, उस भाषा के अंदर ऐसा लिख दो कि विदेशी भाषा पर अपना कंट्रोल करना बहुत टेढ़ी खीर है, तो यहाँ पर टेढ़ी खीर मुहावरा लगा दिया। तो ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो टीचर पर इंप्रेशन डालती है या पाठक पर इंप्रेशन डालती है। फिर एक आपने कहावत जोड़ दी कि मेला देखने आया था, वहाँ मित्र अखिलेश से मुलाकात हो गई, एक पंथ दो काज हो गए। भाई काम तो मेला देखना था लेकिन दोस्त से मुलाकात भी होगी, तो एक पंथ दो काज, ऐसा कहावतें यूज कर दो। तो ये सब वो तरीके हैं जो आपको निबंध लिखने के पैटर्न को और मजबूत कर देगा। फिर फिर आप क्या करो, जो शैली है वो ईजी होनी चाहिए, लेकिन शैली में आप ऐसे कोटेशन या सूक्तियों का प्रयोग, कहावतों का प्रयोग ऐसे कर सकते हो, है ना। प्रयोग भाव स्पष्ट में सहायक सिद्ध होता है जे, और लेकिन ध्यान रखना ये जो कोटेशन या कहावतें जो लिखी जाती है कम से कम लिखनी, ऐसा नहीं कि भर दो बस ये ये लिख दो जगह जगह जगह, मुश्किल से दो या तीन लिख दो, चार तक पहुंचा दो लास्ट, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। जैसे कि मैंने कोई टॉपिक नहीं लिया, मातृभूमि के बारे में लिखा है, कोई मातृभूमि के ऊपर टॉपिक आ जाएगी भारत माता, उस पर लिखो, तो आपको लिखना है कि हम खेले कूदे हर्षयुत, मतलब बहुत हंसते खेलते खुशी से, जिसकी प्यारी गोद में है मातृभूमि तुझको निरख मग्न क्यों न हो हम मोद में। मोद मतलब घमंड में, हम क्यों न घमंड करें हमारी मातृभूमि के ऊपर, क्यों न हम मोद करें, या वो ये सब वो हैं, ये कहावत है, समझ गए। ऐसी कहावतों का प्रयोग भी आप बार बार कर सकते हो, बहुत शानदार आंसर बन जाएगा। फिर बात आती है, ये टॉपिक यहाँ तक फिनिश, ये कुछ बातें थी जिनका प्रयोग आपको निबंध के अंदर करना है। बेसिकली निबंध के तीन भाग होते हैं, बेसिकली निबंध के तीन भाग होते हैं। हालांकि पॉइंट तो छः सात बनाएंगे अपन, पैराग्राफ तो छः सात लिखेंगे, लेकिन तीन मेन भाग होते हैं। तो तीन भाग कौन से हैं? पहला आदि यानी प्रस्तावना, दूसरा मध्य और तीसरा अंत यानी उपसंहार। ये तीन निबंध के भाग होते हैं एक्चुअली। सबसे पहले अपन प्रस्तावना लिखेंगे, फिर अपन उसका मिड का जो भाग, वैसे तो अपन छः सात पॉइंट लिखेंगे एक निबंध के अंदर, लेकिन बेसिकली तीन मेन पॉइंट होते हैं। सबसे पहले प्रस्तावना, फिर बीच में मध्य मिड का जो पोर्शन होता है उसमें बहुत सारी बातें सारी उसमें आ जाती है, और अंत मतलब उपसंहार के साथ में उसकी समाप्ति करनी है। हालांकि तीनों के बारे में देखेंगे एक एक। पहले सबसे पहले अपन देखते हैं प्रस्तावना, जिसको अपन आदि बोलते हैं, मतलब शुरुआत, प्रारंभ। सबसे पहले आप हेडिंग लिखेंगे आपके निबंध में प्रस्तावना, है ना, ये लिख दी। उस प्रस्तावना को आप शुरू कैसे करेंगे, या तो उस टॉपिक के नाम से शुरू करते हैं, तो उसके लिखने के कई तरीके हैं। प्रस्तावना कई प्रकार के रूप में प्रचलित है, जैसे कि सूक्ति के रूप में। सूक्ति का मतलब है जो मैंने अभी बताई है, ये सूक्ति के रूप में, या तो इसके रूप में शुरुआत कर सकते हो। भाई कोई भी टॉपिक आ गया, सपोज आपको लिखना है मातृभूमि के ऊपर, आपको निबंध लिखना है, ये रही मातृभूमि या जन्मभूमि या अपनी धरती, कुछ भी लिख सकते हो। तो इसके ऊपर इस सूक्ति से शुरुआत कर दी, हेडिंग प्रस्तावना लिखी और प्रस्तावना लिखने के बाद में एज it is दो लाइनें लिख दी और फिर उसके बाद में आगे कंटिन्यूशन लिखना शुरू कर दिया। मतलब हम प्रस्तावना को लिखने के भी तरीके ढूंढ रहे हैं।
प्रस्तावना को हम सूक्ति के रूप में शुरू कर सकते हैं, एक श्लोक टाइप उसको शुरू कर सकते हैं। दूसरा दृश्य के रूप में, दृश्य का मतलब और पृष्ठभूमि और घटना, ये चार मेन पोर्शन होते हैं। ये हालांकि आपको याद नहीं करने, ये वो तरीके हैं जिनमें आप ऐड कर सकते हो। दृश्य का मतलब है कि जैसे आप कहीं पर घूमने जा रहे हो, है ना, तो उसके बारे में पहले से ही दृश्य करना, जान लेना वो चीज़, ठीक है, हाँ ऐसा ऐसा। पृष्ठभूमि के बारे में, पृष्ठभूमि का मतलब है ये भी प्री प्लानिंग से जैसा ही होता है, लेकिन आपने क्या किया कि हमने इसके लिए एक दिन पहले या चार दिन पहले टिकट बुक करवा दी थी, ये सब बातें। और फिर घटना, घटना होता है कि जैसे ही प्रश्न शुरुआत है कि जैसे ही हम मॉर्निंग में जल्दी उठे तो किसी ने कहा कि अरे उठो उठो लेट हो गई, घूमने चलना है, तो तुरंत अचानक से या कि यार चलना है अपन को तो वहाँ। तो ऐसी कुछ चार ये वो दृश्य रूप हैं जिनसे हम प्रस्तावना की शुरुआत करते हैं। हालांकि जब मैं अभी निबंध लिखूंगा तो आपको सारी बातें कवर हो जाएगी। फिर जो मिड का पोर्शन है, मिड में क्या रखना है, इस भाग में विषय का विवेचन करना है। जो भी टॉपिक है उसकी पूरी कंप्लीट हिस्ट्री इसमें आएगी, ठीक है, उसका विवेचन करना है। ये जो भाग है वो प्रस्तावना और उपसंहार, जो लास्ट का होता है उपसंहार, ऊपर का होता है प्रस्तावना, उनको छोड़कर अन्य सभी बातों का समावेश इसमें करना है, ठीक है, इस भाग में आना है। एक एक बात को विस्तार पूर्वक बड़े ध्यान से, संक्षेप में, और लेकिन विस्तार भी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बस संक्षेप में लिख दिया चार लाइन लिखी आगे, नहीं नहीं, विस्तार पूर्वक तो लिखना है लेकिन कम शब्दों में बड़ी बातें कह देनी है। मतलब ऐसा लगे कि सौ शब्द लिखे लेकिन ऐसे लगे कि पाँच सौ शब्दों जितना मटेरियल है। तो विस्तार पूर्वक एक एक पैराग्राफ में लिखना होगा, लिखा जाए। बस ये ध्यान रखना, मध्य के अंदर हर पैराग्राफ बनेंगे और फिर एक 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 पॉइंट उठाएंगे। फिर तीसरा है अंत या उपसंहार, ये जो अपना लास्ट टॉपिक है, जैसे निबंध कंप्लीट होता है लास्ट में जाके अपने लिखते हैं, यानी कि वास्तव में आदि और अंत, या फिर कह दो आप प्रस्तावना और उपसंहार, बात एक ही है भाई। आदि को प्रस्तावना कहते हैं और अंत को उपसंहार कहते हैं। ये निबंध के बिल्कुल प्राण होते हैं, ऐसा मान लो कि बैकबोन होते हैं, रीढ़ की हड्डी है बिल्कुल, ठीक है। अतः उपसंहार ऐसा हो, बड़ी ध्यान से समझना, उपसंहार ऐसा हो कि पाठक अबाध रूप से निबंध का रस ले, बिल्कुल आनंद ले, रस का स्वादन करता हुआ अंत तक पहुंच जाए जहां उसे सर्वाधिक आनंद उपलब्ध हो, उपसंहार तक आनंद हो, और लास्ट में तो और भी ज्यादा उसको मजा आए कि वाह क्या लिखा है। इसका मतलब है जब जो बंदा पहली लाइन से लास्ट लाइन तक पहुंच गया और उतना ही मज़ा, और ज़्यादा मज़ा, और ज़्यादा आनंद आ रहा है, इसका मतलब यही है कि आपके फुल मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। फिर उपसंहार में निबंध का सारांश दिया जाए, निष्कर्ष निकाला जाए, विषय का प्रभाव बताया जाए, किसी कवि या लेखक की सूक्ति दी जाए, जो भी जैसे अपन ने सूरदास जी की सूक्ति दी थी, विषय का भविष्य बताया जाए कि सब्जेक्ट को इस जो भी विषय लिया जाए ये आगे अपने फ्यूचर में क्या होगा, जैसे पर्यावरण प्रदूषण ले लिया तो उसके बारे में बता दो कि वो अगर करेंगे तो आगे फ्यूचर में क्या होगा। विषय का महत्व बताया जाए, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, ये सब हमारे इन सब की जो अपील है उस निबंध के अंदर करनी है। मतलब उपसंहार में वो सारी बातें आएगी। पहली बात तो निबंध का सारांश उसके अंदर देना है कि आज की जो भी अपने ऊपर बातें लिखी उसका सारांश और निष्कर्ष, रिजल्ट क्या निकलता है इससे। फिर उसका प्रभाव बताया जाए कि जो भी टॉपिक लिया उसका इफेक्ट बताओ कि ये इसके प्रभाव है, ठीक है। और फिर कोई अगर कवि लेखक के बारे में आप लिख रहे हो तो फिर उनकी सूक्ति दे दो, या फिर कवि लेखक की ना भी लिख रहे हो तो भी अगर कोई कवि या लेखक के द्वारा कोई पर्यावरण प्रदूषण के ऊपर या फिर जो भी आपको टॉपिक मिला है अगर उसके ऊपर उन्होंने कोई सूक्ति लिखी है कवि या लेखक ने तो वो उसके अंदर डाल दो, ठीक है। कह भी सकते हो सूरदास जी के शब्दों में ऐसा है ना, या फिर कोई भी आपको जो याद हो। और विषय का भविष्य और बता, ये सब बातें हैं ना वो उपसंहार के अंदर शामिल करनी है। आ गया मजा, शानदार चीज़ें। फिर अपन बात करते हैं निबंध के प्रमुख तीन भेद होते हैं। निबंध के जो भेद होते हैं ना, टाइप्स, वो तीन है। एक तो वर्णनात्मक निबंध हो सकता है, जैसा कि तीनों लिखे हुए मैंने वापस उसके बारे में लिखा भी है। दूसरा विवरणात्मक, जिसको अपन कथ्यात्मक बोलते हैं, और तीसरा विचारात्मक निबंध। ये तीन तरह के निबंध होते हैं, ठीक है। और तीनों ही तरह के निबंध अपन को लिखने को होते हैं, कोई सा भी निबंध अपने पास आ जाता है। जैसे कि वर्णनात्मक निबंध का मतलब है कि इस प्रकार के निबंधों में कोई दृश्य दे देंगे, यात्रा, मेला, त्योहार या भवन, इन सब कोई बिल्डिंग दे देंगे कि ताजमहल के बारे में लिखिए, ठीक है। ऐसा कोई भारतीय संसद पार्लियामेंट के बारे में लिखिए, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। तो दृश्य, यात्रा, मेला, कोई त्योहार या भवन, इन सब के बारे में अगर पूछे वो तो, तो आपसे वो वर्णनात्मक निबंध कहलाता है वो, ठीक है। दूसरा विवरणात्मक या कथात्मक निबंध जिसे बोलते हैं पर, जिसमें वो उसमें आ जाएगा कहानी, कोई घटना या किसी की बायोग्राफी, आत्मकथा या किसी का कोई जीवन चरित्र, ऐसे जितने भी निबंध जो होते हैं वो विवरणात्मक या कथात्मक में आ जाएंगे। विवरणात्मक निबंधों में घटनाओं का कालक्रम के अनुसार, हाँ ये बहुत जरूरी है, मतलब अकॉर्डिंग टू टाइम पीरियड। जैसे कि आपने आपसे कोई युद्ध की बात कर ली, कोई भी वॉर लड़ाई की बात कर ली, कोई फेमस युद्ध की बात कर ली है ना, कह दिया साहब तराइन के युद्ध का वर्णन कीजिए या हल्दी घाटी युद्ध का वर्णन कीजिए, तो अब आपको कालक्रम को जरूर ध्यान रखना है। सबसे पहले क्या हुआ था, उसके बाद क्या हुआ था, 1900 में या 1800 में क्या, 1700 में क्या, मतलब लाइन वाइज 1700, 1800, 1900, ये जो भी घटनाएं जिस टाइम पीरियड से हुई जरूर ध्यान रखना है। फिर है विचारात्मक निबंध, तीन तरह के निबंध होते हैं। इस प्रकार के निबंध में होता है अमूर्त, जो एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, विषयों पर विचार प्रकट, जैसे कि स्वच्छता, ये सब तो वो टॉपिक है अलग तरह के, ये अमूर्त है, देश प्रेम, मतलब एज लाइक फीलिंग्स, बेकारी की समस्या, छात्रों के कर्तव्य, कुछ ऐसे टॉपिक, वो सब विचार जिस पर अपन को विचार करना चाहिए, विचारात्मक है। या फिर इनमें ये भी आते हैं कोई सांस्कृतिक, वैज्ञानिक और साहित्यिक भी निबंध भी इसी में आते हैं। या फिर ये भी आते हैं कल्पना वाले कि काश मैं देश का शिक्षा मंत्री होता, मैं देश का पीएम होता, ये वो है जो विचार करते हैं पहले, यार होता तो क्या करता, मतलब आप खुद को ही सोच के लिखना है। ये चीज़ें हैं विचारात्मक निबंध में। काफ़ी नॉलेज इंक्रीज हुआ होगा कि निबंध भी तीन तरह के होते हैं, तीनों में से अपन को जो टॉपिक मिलेगा उसको वो अपना टाइप हो जाएगा, ठीक है। और अब मैंने आपके लिए जैसा कि कहा था कि एक टॉपिक लूंगा और बहुत ही शानदार तरीके से उसको निबंध, आपको पता भी चलेगा कि आपको निबंध लिखना कैसे है। जैसे कि मैंने बहुत ईजी टॉपिक उठाया है और बहुत ही वेरी फेमस और वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और जिसका नाम है पर्यावरण प्रदूषण एवं उसकी रोकथाम या फिर बढ़ता प्रदूषण पर्यावरण संरक्षण। ये टॉपिक कैसा भी आ जाए, हंड्रेड परसेंट मोस्ट टॉपिक है। इसको अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो कैसे लिखना है वो तरीका देखो। अब कोई सा भी टॉपिक आएगा आपको इसी पैटर्न से लिखना है, और मेरे साथ बने रहना, मैं भी आपको इंपॉर्टेंट भी बताने वाला हूँ कि कौन कौन सा निबंध इंपॉर्टेंट है। पहली बात रूपरेखा। रूपरेखा आपको ये तैयार करनी है, मतलब ये टॉपिक अपन को मिल गया एग्जाम के अंदर, अब अपन इसके निबंध लिखने जा रहे हैं। रूपरेखा क्या रहेगी? सबसे पहले प्रस्तावना। प्रस्तावना कि औद्योगिक प्रगति का दुष्परिणाम, ये प्रस्तावना डालना है, यानी कि औद्योगिक प्रगति हुई इस वजह से ये दुष्परिणाम है वो हमें पर्यावरण प्रदूषण के रूप में देखने को मिल रहे हैं। दूसरा, पर्यावरण प्रदूषण के विविध रूप कितने प्रकार का बताइए? वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ये इसके रूप बता दिए। फिर पर्यावरण प्रदूषण से कौन कौन सी हानियां हो रही है, फिर पर्यावरण प्रदूषण की हमें रोकथाम के कौन कौन से उपाय करने चाहिए, कौन सा, इन सभी के लिए, वायु प्रदूषण हेतु, जल प्रदूषण हेतु, भूमि प्रदूषण हेतु और ध्वनि प्रदूषण हेतु। ये वो हेडिंगें हैं जिनके बारे में हम अभी लिखेंगे एक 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 हेडिंग पर, ये वो तरीका है। और लास्ट में लिख देंगे उपसंहार, सरकार का प्रयास कि गवर्नमेंट को भी ये करना चाहिए, क्योंकि प्रदूषण है, प्रदूषण तो सरकार रोक सकती है, हालांकि अपन अपने लेवल पे अपन भी रोकेंगे, लेकिन गवर्नमेंट कुछ ऐसे स्कीम या पॉलिसी लाए वो हम लिख देंगे उपसंहार में। ये रूपरेखा हो गई जो आपको शुरुआत में ये हेडिंग लिखते जस्ट ये लिख देनी है। अब शुरू करना है आपको एक एक टॉपिक। सबसे पहले प्रस्तावना, ये लो साहब प्रस्तावना। अब आपको हेडिंग लिखने की जरूरत नहीं है, बस वो समझ जाएंगे, शुरुआत में प्रस्तावना ही होती है। अब प्रस्तावना, क्योंकि आपने देखो ये प्रस्तावना बार बार लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपने ये रूपरेखा में लिख के दिखा दिया, तो अब सीधा लिखना शुरू करो बस। अब मैंने शुरुआत करी सूक्ति से। देखो, हाय वायु जल भूमि प्रदूषित, अब हम कैसे स्वस्थ रहें, और भी आपको अच्छी आदत डाल सकते हो, ठीक है। फिर क्या लिखा कि सचमुच पर्यावरण प्रदूषण ने स्वास्थ्य पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है, समझ रहे हो। वैज्ञानिक प्रगति जहां एक और विश्व को अधिकाधिक समृद्धि एवं विकास की ओर अग्रसर कर रही है, वहीं दूसरी ओर वह मानव के लिए अभिशाप बनती जा रही है। शहरीकरण तथा औद्योगिकरण की दुर्गति मानव जीवन के लिए घातक सिद्ध हो रही है। उसने पर्यावरण प्रदूषण की समस्या उत्पन्न कर दी है।
उसने मानव की प्रारंभिक आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाले वायु एवं जल के नैसर्गिक भंडारों को यहाँ तक प्रदूषित कर दिया है कि अब मानव जीवन संकटग्रस्त हो गया है। नगरीय विस्तार के लिए नई नई कॉलोनियों की स्थापना हेतु वनों की अंधाधुंध कटाई हो रही है। आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा वनी वन थे, कॉलोनी बसाई, सारे पेड़ पौधे काट दिए, जिससे जो हमारा पर्यावरण संतुलन है, इन्वायरमेंटल जो बैलेंस है, वो बिगड़ता जा रहा है। सृष्टि यानी हमारी पूरी पृथ्वी अर्थ, सृष्टि में जड़ एवं चेतन सभी वस्तुएं एक दूसरे पर निर्भर। आपको पता है हर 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 जड़ से लेके चेतन हर चीज एक दूसरे पर डिपेंड है। इंसान भी किसी ने अपन भी किसी पर डिपेंड है, जानवर भी किसी पर डिपेंड है, हर तरह से अपने एक दूसरे पर डिपेंडेंसी है, जिससे ब्रह्मांड में प्राकृतिक संतुलन बना। तभी तो हम हर हर माहौल में हर एक तरीके से रह पा रहे हैं। उदाहरण के लिए जैसे पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तथा प्राणी जो हैं वो ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो ये सब बैलेंस बना हुआ है। पेड़ों की कटाई करने से ये संतुलन बिगड़ रहा है और प्रदूषण की समस्या उठ खड़ी हुई। ये पूरा एक ही पैराग्राफ होना चाहिए, पैराग्राफ चेंज नहीं करना है। ये पूरा एक पैराग्राफ हो गया। नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखेंगे, नेक्स्ट पैराग्राफ है ये पर्यावरण प्रदूषण के चार रूप हैं या रूप चार हैं। ये मेरे शब्दों में लिखा हुआ है, बहुत ही ऑथेंटिक, बहुत ही शानदार तरीके से। आपको कोशिश करनी है कि इतने शब्दों में हर टॉपिक के ऊपर आप कैसा लिखो। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण, ये चार प्रदूषण के प्रकार हैं। ऑटोमोबाइलों का बढ़ता हुआ प्रयोग, कारखानों की चिमनियों से निकलता हुआ धुआं, परमाणु परीक्षणों की विषैली गैस, रेलों बसों निकल रेलों और बसों से निकलता हुआ धुआं आदि वायु प्रदूषण के जन्मदाता हैं। ये बता दिया अपने वायु प्रदूषण, क्योंकि अपने बात क्या लिखी, ये चार उठाई थे, पहला वायु, दूसरा ये जल, तो वायु कंप्लीट। दूसरी बात करते हैं जल की, ये जल नंबरिंग वंबरिंग कुछ नहीं करनी है, ये ध्यान रखना। पैराग्राफ जब तक पूरा नहीं हो जब तक पैराग्राफ चेंज नहीं करना है। यहाँ आते ही पैराग्राफ चेंज, क्योंकि अपन ने वायु प्रदूषण बता दिया। लेते हैं जल, नाले नालियों की गंदगी, नदियों में शव, जो शव प्रवाह जो बॉडीज डाल देते हैं, है ना, बॉडी, डेड बॉडी, सीवरों का मलमूत्र, ठीक है, कारखानों, सीवर तो जानते होंगे, ये जो सीवर होते हैं, गटर पाइपलाइन पूरे बाथरूम की पूरी उसमें डाल देना। फिर कारखानों से निकलने वाला रासायनिक प्रवाह, कीटाणुनाशक दवाइयाँ, घरेलू जो भी डिटर्जेंट अपमार्जक होते हैं वो, ये सब नदियों और तालाबों में पहुंचकर जल का प्रदूषण, जल को प्रदूषित कर देते हैं। इससे मिट्टी के अपघटों जैसे कि केंचुए आदि, इनकी मृत्यु हो जाती है। अब आपको पता है केंचुआ जो होता है वो किसान का दोस्त होता है, इसको किसान मित्र बोला जाता है, जो खाद को बिल्कुल ऐसे ऐसा आटा बना देता है उसका, बहुत पौष्टिक हो जाती है, उसके बाद में खाद असर करती है, वो भी मर जाते हैं, जिससे भूमि का प्रदूषण होता है। परमाणु परीक्षण होते हैं, आपको पता है, जैसे कि जैसलमेर में भी हुआ था पोखरण के अंदर, तो जगह जगह परमाणु परीक्षण होते हैं। इसमें रेडियोधर्मी पदार्थ भूमि प्रदूषित होती है। रेल, वायुयान, ट्रैक्टर, बस आदि वाहनों कारखानों से जो सायरन बजते हैं उनके हॉर्न, और फिर मशीनों व लाउड आदि से ध्वनि प्रदूषण होता है। तो देखो यहाँ पर ये करना है, कि यहाँ तक अपन ने पढ़ा तालाबों को प्रदूषित कर देते हैं, केंचुए वगैरह ये सब भूमि को प्रदूषित करते हैं, अपन ने पढ़ा जल प्रदूषण, यहाँ तक। यहाँ पैराग्राफ चेंज कर सकते हो आप, ये थोड़ी सी मिस्टेक रह गई होगी, यहाँ आपको पैराग्राफ चेंज कर देना है। ये पैराग्राफ हो गया अपना वायु प्रदूषण, ये हो गया अपना अपना भूमि प्रदूषण, ये हो जाएगा नीचे सॉरी जल प्रदूषण, और ये हो गया भूमि प्रदूषण, ठीक है, भूमि, और यहाँ फिर नीचे आ गया ये ध्वनि, भूमि को अपन यहाँ से देख सकते हैं, ये देखो ये यहाँ तक, हाँ ये ये हो गया, ये भूमि प्रदूषण हो गया यहाँ से लेके। इन सबको चाहो तो पैराग्राफ चेंज कर सकते हो छोटे छोटे, या फिर कंटिन्यू रख सकते हैं, पर इन चारों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये चारों प्रदूषण अपने कंप्लीट पढ़ लिए, और नीचे हो गया ध्वनि। फिर पर्यावरण प्रदूषण, ये रिपीट हो गया, सॉरी ये तो रिपीट है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखो ये तो रिपीट हो गया, सेम टू सेम क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखते हैं, पर्यावरण प्रदूषण से अनेक हानियां हैं, बहुत सारे नुकसान भी है पर्यावरण प्रदूषण से, क्योंकि अपने देखो रूपरेखा में लिखा था ना, ये देखो रूपरेखा में क्या लिखा था, चारों प्रदूषण पढ़ लिए अपन ने, फिर हानियां, ये टॉपिक। तो पर्यावरण प्रदूषण से हानियां, हानियां कौन सी है कि वायु, चारों के बारे में लिखना है ना, वायु प्रदूषण से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और सल्फर डाइऑक्साइड भी पहुंच जाती है, जिससे शरीर में श्वसन संबंधी रोग उत्पन्न हो जाते हैं। क्या शानदार बात लिखी हुई है। जल प्रदूषण से, तो जल प्रदूषण से गंगा यमुना जैसी पवित्र नदियां, गंगा जी यमुना जी आराम से, शानदार वर्ड है, हिंदी में सब वर्ड लिखे जाते हैं, इंटरेस्टिंग होता है। नदियां जल प्रदूषित कर देती है, जिनका प्रयोग अन्य प्रकार के रोगों को जन्म दे रहा है। भूमि प्रदूषण से भूमि से मिट्टी जो है वो उपजाऊपन खत्म हो रहा है और जीव जंतु मर रहे हैं, उनकी उत्पादन क्षमता का ह्रास होता जा रहा है। ध्वनि प्रदूषण से, ध्वनि प्रदूषण से मनुष्य की जो सुनने की शक्ति है वो कमजोर हो रही है, उस पर कुप्रभाव पड़ रहा है, नींद ठीक नहीं आती और शोरगुल और कोलाहल से मानसिक तनाव भी उत्पन्न हो जाता है। ये चारों उन पर उसके अपन हानियां बता दी, चारों प्रदूषणों की, ठीक है। फिर आपको मैं फिर बता दूं नेक्स्ट टॉपिक में क्या पढ़ेंगे। नेक्स्ट है प्रश्न उठता है कि, क्योंकि देखो यहाँ देखिए हर टॉपिक इसका जरूर ध्यान रखना, अपने इस पूरी की बातों को एक एक उठाया है। फिर कुछ उपाय, उपाय पे चलते हैं अपने ना। तो देखो हाँ, प्रश्न उठता है कि पर्यावरण प्रदूषण की रोकथाम कैसे की जाए। अब देखो क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है, बस यही तो मैं कह रहा था कि आपको प्रश्न चिन्ह का भी प्रयोग करना है, ऑथेंटिक बनाना है। प्रश्न उठता है कि पर्यावरण प्रदूषण को रोकथाम कैसे किया जाए, कैसे इस महाव्याधि से छुड़ा छुटकारा पाया जाए, वायु प्रदूषण की रोकथाम के लिए ऑटोमोबाइल। अब यहां तक तो आपने लिख दिया, मैंने कहा था ना क्वेश्चन जब भी बनाओ उस टॉपिक पे क्वेश्चन मार्क लगाओ और फिर उसके बारे में लिखना शुरू करो। अब अपन लिखना शुरू कर रहे हैं कि वायु प्रदूषण की रोकथाम के लिए ऑटोमोबाइल का प्रयोग कम किया जाए, ठीक, कूड़े के ढेरों को जला दिया जाए अथवा खाद में परिवर्तित कर दिया जाए, कारखानों की चिमनियों से फिल्टर का प्रयोग किया जाए और लकड़ी व कोयला के प्रयोग में कमी की जाए, अधिक से अधिक वृक्ष लगाए जाए, औद्योगिक संस्थाओं की स्थापना बस्ती से दूर की जाए, जहां लोग रहते हैं, कॉलोनी जहां बसी हुई है उस बस्ती से बहुत दूर तक औद्योगिक इंडस्ट्रीज एरिया हो।
ठीक है, अब रही जल प्रदूषण की बात, तो जल प्रदूषण की रोकथाम हेतु वाहित मल जो सीवेज होता है, वाहित मल जो मैंने अभी बताया था आपको सीवरेज वाला, वो बस्ती से दूर नदियों में गिरा दिया जाए और उसका भौतिक तथा जैविक शुद्धिकरण किया जाए। ऐसा नहीं डायरेक्ट गंदगी, उसको थोड़ा शुद्ध करके करो ताकि पानी गंदा ना हो और उसमें रहने वाले जीव है वो मरे नहीं। अपमार्जों का प्रयोग सबसे कम किया जाए, औद्योगिक अपशिष्ट नदियों में न प्रवाहित किए जाए तथा जल परीक्षण संयंत्र लगाए जाए और दूषित जल को उनसे शुद्ध करने के बाद ही नदियों में गिराया जाए। गंदे पानी की नलियों नलियों को भूमिगत प्रवाह की व्यवस्था, जैसे आपने देखा होगा नालियाँ ओपन रहती है तो नालियों को ढका हुआ होना चाहिए। ये जल प्रदूषण की बात होगी। भूमि प्रदूषण की रोकथाम हेतु कीटनाशक दवाइयों तथा अपत्रनाशी पदार्थों का कम से कम प्रयोग किया जाए, ये है अपत्रनाशी। ठीक है, ध्वनि प्रदूषण रोकथाम के लिए लाउड स्पीकर का प्रयोग कम किया जाए। चिकित्सालय डॉक्टर जहाँ पर हॉस्पिटल जहाँ हॉस्पिटल के निकट कम से कम ध्वनि की जाए। वाहनों का शोर तकनीकी सहायता से नियंत्रित किया जाए। कारखानों बस्ती से दूर किया जाए। हॉस्पिटल के पास क्या मतलब जहाँ बीमार लोग रहते हैं उनको ये सब करना और ज़्यादा बीमार कर देते हैं, मानसिक तनाव पैदा करते हैं, इसलिए चिकित्सालय से तो बिल्कुल दूर ही होना चाहिए। ठीक है, फिर वैज्ञानिकों का ये परम कर्तव्य है कि वे पर्यावरण प्रदूषण की रोकथाम के लिए कारगर साधनों की खोज करें। कारखानों के मालिक पर्यावरण प्रदूषण पर नियंत्रण रखने वाले उपकरण लगाएं जिनसे जिनके लिए सरकारी पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने निर्देश, ये अपन पढ़ने लगभग एक तरीके से ये अपना उपसंहार आ गया, ये उपसंहार है। लास्ट मैंने कहा था ना वो बात लिखनी है जो मतलब गवर्नमेंट को भी आप कुछ ऐसा कह रहे हो कि गवर्नमेंट भी कुछ काम करे, ऐसी कुछ पॉलिसियाँ, ये ये उपसंहार है, ये अंत है, शानदार अंत होना चाहिए। देखो कितना ऑथेंटिक लिखा हुआ है, तो मतलब बहुत शानदार। जिनसे सरकारी पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने निर्देश दिए हो उन पर कोई अमल नहीं करता है। आज प्रदूषण की समस्या मानव जीवन को चुनौती दे रही है। ये कैसी विडंबना है कि अनेक क्षेत्रों में विलक्षण प्रगति करने वाला मानव आज स्वयं विनाश के कगार पर खड़ा हुआ है। वो इंसान जिसने सब कुछ का निर्माण किया आज वही इस दुख की घड़ी मतलब ऐसा प्रॉब्लम में खड़ा हो गया है। भोग प्रधान सभ्यता की अंधी दौड़ में मानव स्वयं अपने लिए खाई खोदता जा रहा है। प्रकृति द्वारा प्रदत्त अनुपम उपहारों को दूषित कर रहा है। यदि प्रदूषण दानव का दमन नहीं हुआ तो आगे आने वाली पीढ़ी के अनेक लोग बहरे, अंधे और क्षय रोग से ग्रस्त हो जाएंगे। कैंसर से भी अधिक अनेक बीमारियां, प्राणघातक बीमारियां जो उनसे उत्पन्न हो जाएगी, जिनसे बचना असंभव हो जाएगा। हर्ष की बात है, मतलब दुख की बात तो यह है कि हमारी सरकार ने पर्यावरण शुद्धिकरण कार्यक्रम हाथ में लिया है। सॉरी, यहाँ तो हर्ष का मतलब खुश होता है, उल्टा बोल दिया मैं। सचमुच मिट्टी, जल और वायु को प्रदूषण से बचाने से, पर्यावरण संरक्षण से ही मानव की मानव जीवन की जो रक्षा हो सकती है। क्योंकि फिर थोड़ा सा लास्ट में कोटेशन, मतलब एक अच्छा सा एक आंसर के लिए जैसा अपन लिखते हैं, एक मिनट के लिए मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ। ये बात लिखी हुई है अपनी, कौन सी, कि मिट्टी, पानी और बयार ये जीवन के हैं आधार। मिट्टी को शुद्ध रखो, पानी को शुद्ध रखो और बयार मतलब हवा को शुद्ध रखो।
ये अगर शुद्ध है तो ये जीवन की मेन आधार है, बेस है। तो बहुत ही शानदार है। इतने शब्दों में आपको कम से कम लिखना पड़ेगा। अगर मेरे हिसाब से इसको एक बार पढ़ भी लोगे ना तो भी याद हो जाएगा, है ना। इतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी। निबंध जैसा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं बात करता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट निबंधों की जो आपको पढ़ के जाना चाहिए बोर्ड के एग्जाम में, या फिर अभी से प्रिपरेशन तैयारी शुरू कर दो। जब भी टाइम मिले आपको तो आप धीरे धीरे क्या करो कि इनकी प्रिपरेशन शुरू कर दो, ठीक है, धीरे धीरे शुरू कर दो। ये फिफ्टीन आपके निबंध है, महत्वपूर्ण निबंध। पहला कौन सा है? शिक्षित नारी सुख समृद्धिकारी, या फिर पढ़ी लिखी लड़की रोशनी है घर की, ऐसा आ सकता है। या फिर बेरोजगारी की समस्या तो रोजगार के घटते साधन, भ्रष्टाचार एक विकराल समस्या, पर्यावरण प्रदूषण उसकी रोकथाम अथवा बढ़ता प्रदूषण, या फिर या फिर आ सकता है पर्यावरण संरक्षण अथवा मैं सब, अथवा का मतलब दो दो नाम इनके, दो दो तीन तीन नाम इनके हो सकते हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पर भी अथवा लगा हुआ है। फिर है विद्यार्थी जीवन में खेलकूद का महत्व है, कंप्यूटर के बढ़ते कदम और प्रभाव, या फिर ऐसा आ सकता है कंप्यूटर के ये क्या था, बढ़ते कदम इतना, फिर आप कंप्यूटर के प्रभाव, ये ये इधर से इधर कर लेना तो आगे पीछे हो गया। मूल्यवृद्धि की समस्या, मूल्यवृद्धि का मतलब था महंगाई, या फिर ऐसा भी आ सकता है बढ़ती महंगाई और घटते जीवन मूल्य, ठीक है। वैश्विक महामारी के दौर में दौर में ऑनलाइन शिक्षण, अभी ये देखा था अपन ने। पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतें, ये करंट के पॉइंट है, एकदम करंट के पॉइंट है। एक कोरोना वायरस पर भी आ सकता है, हालांकि पुराना टॉपिक है फिर भी आ सकता है। इक्कीस पुराना तो नहीं, बिल्कुल नया टॉपिक है वैसे, लेकिन हाँ आ सकता है। इक्कीसवीं सदी की महामारी या फिर कोरोना वायरस महामारी के सामाजिक आर्थिक प्रभाव, काफ़ी हमारी इकोनॉमी को डाउन कर दिया था इसने। फिर मेक इन इंडिया या फिर स्वदेशी उद्यान, खाद्य पदार्थों में मिलावट भयंकर तरीके से हो रही है, भी करंट का पॉइंट है। और भारतीय समाज, या फिर ऐसा भी आ सकता है मिलावटी माल का बढ़ता कारोबार। प्लास्टिक थैली पर भी आ सकता है कि पर्यावरण के दुश्मन, या फिर ऐसा आ सकता है प्लास्टिक कैरी बैग्स असाध्य रोगवर्धक। इंटरनेट पर भी आ सकता है, इंटरनेट सूचना क्रांति इंटरनेट, या फिर आ सकता है वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विद्यार्थियों के लिए इंटरनेट की आवश्यकता। जल संरक्षण भी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जल संरक्षण हमारा दायित्व है, या फिर आ सकता है जल है तो जीवन है। ये वो टॉप फिफ्टीन पॉइंट है जिनमें मैंने शायद एक तो करवा दिया होगा, अभी इनमें से मैंने कौन सा करवाया है, पर्यावरण प्रदूषण, ये तो मैंने करवा दिया। बाकी फोर्टीन टॉपिक आपको करने हैं, रोजाना के एक एक करोगे या फिर दो दिन में एक कंप्लीट करोगे तो आराम से हो जाएंगे। फिर भी आपको इन टॉपिक में से या फिर आपके माइंड में कोई टॉपिक आ रहा हो जिनको आपको लिखने में परेशानी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो, मैं आपको उसका निबंध लिख के कोई एक क्लास के अंदर आपको समझा दूंगा, ठीक है। और भी जितने भी टॉपिक इनमें से कोई लिखना हो और या फिर आपको कोई और लग रहा हो तो मुझे ज़रूर कमेंट कर देना कि इस टॉपिक पे आप लिखवा दीजिए, तो मैं आपको लिख के बता दूंगा, ठीक है। तो I think आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट थी, बहुत कुछ मैंने आपको नॉलेज के अंदर करा दिया है। एक ही क्लास में निबंध का टॉपिक कंप्लीट हो चुका है और आपको भी ये क्लास अच्छी लगी होगी, कैसी लगी ज़रूर कमेंट करना, ठीक है। ओके।